हलो आप सभी का स्वागत है यह आप देख पार होंगे मेरा आश्रोगंदा में पानी चल रहा है और यह जो थोड़े बुरा बुरा दिख रहा होगा यह आप देख पार होंगे यह इसके बीज है जो लगभग पक चुके है अब हम अपने आश्रोगंदा के हर्वेस्टिंग क करेंगे तो उसके लिए पहले हम पूरे खेत में पानी पिला देंगे ताकि यह आसानी से उखड़या है अगर हम इसको पानी नहीं गुमाते तो इससे होता ही है कि कुखाणने में दिक्कत आती है और जड़ तूटती है अगर मैं आपको कुखाण के बता हूं यहां से पानी चल रहा है तो यह इस तरीके से बनी हुई है कि इसमें आप देख पा रहा हूंगी यह अलग-अलग दिख रहे होगी कोई छोटी भी दे जाती है को बड़ी भी हो जाती है तो इसे साथ से बार में फिस जड़ों की छटाई भी करने पड़ती है आपको अगर बता हूं तो कि इस तरीके से हो जाती है यह इस तरीके से टूड़ियाती बिल्कुल यह से टूटना चलो हो जाए कि इसका मतलब ही है कि यह पक चुकी अपने अश्वगंदा पुरी तरीके से अगर आपको बता हूं तोड़के अगर आपको बता हूं तोड़के यह आप देख पार ही है यह इस तरीके से पच्च की दन्यवाद